अभी बज रहा है रात का बारह बज के अट्ठाईस मिनट, मैं अभी तक सोया नहीं। कुछ ही दिन पहले आरिफ भैया और saras pakshi का जो वीडियो के ऊपर मैं थोड़ा सा रिएक्शन दिया था, और रिसेंटली यानी आज ही न्यूज़ पर दिखाई दिया saras को वन विभाग ने उठा के लेके गया, जबरदस्ती से उठा के लेके गया उससे। मेरा दिमाग पूरा झटका लग गया कि ये क्या हो गया। जाना भी नहीं चाह रहा था, उसको पैर बांध के गाड़ी में उठा के लेके गया, और जिस जगह पे लेके जा रहा था उसी जगह पे वो चल के गया। जाने का बिल्कुल भी मूड नहीं था, क्योंकि उसे जबरदस्ती करके लेके गया था दोस्तों। और मैं वन विभाग से भी मैं कहना चाहता हूँ कि आप लोग को पता है कि बहुत सारा आजकल जानवर मर रहा है रास्ते पे, सड़क पे, जंगल पे, कहीं पे, आप लोग जाके उसको हेल्प करते हो, लेके आते हो नहीं ना? तो अभी arif bhai और saras के दोस्ती को क्यों दे, देख नहीं पा रहे आप लोग? क्यों छीन रहे, क्यों एक दूसरे को अलग कर रहे? ऐसा नहीं होना चाहिए था। और Akhilesh Yadav ने, जो विपक्ष का जो मंत्री है, उसने खुद बोला है कि saras पक्षी को इस प्रकार छीना जाता है कि जो लोग मोर को पाल रहा है उन लोग का क्या होगा। और Akhilesh Yadav ने यह भी कहा है कि इस saras को छीना गया इसलिए कि वो arif भैया के साथ मिलने के लिए गया था, वही एक कारण बन गया saras के लिए। यही है हमारे भारत का जो राजनीति, इतना खराब हो चुका है, इतना खराब हो चुका है, पक्षी को भी नहीं छोड़ा है। इतना सालों से arif bhai ने saras पक्षी को अपने घर पे लेके आया। saras का पैर खराब था, उसको देखभाल किया, उसके साथ रखा, और बड़ा होने के बाद saras ने ऐसा जादू दिखाया, ऐसा कला दिखाया कि arif bhai के साथ वो दोस्ती हो गया। ये पूरा इतिहास है दोस्तों, पहले बार इंसान के साथ saras दोस्ती हुआ। ये पूरा नेशनल मीडिया ही नहीं, सिर्फ हमारे भारत वर्ष का जो नेशनल मीडिया ही नहीं, पूरा दुनिया तक फैल गया। ये दुनिया का जितना भी मीडिया से मैक्सिमम न्यूज़ ने कवर करने के लिए कोशिश किया और कवर भी किया saras और arif bhai के ऊपर वीडियो बना के। लेकिन कुछ मीडिया वालों ने देख के रहा नहीं गया, arif bhai और saras के ऊपर इल्जाम लगा के दोस्ती को अलग कर दिया। अरे भाई, इतना अच्छा दोस्ती था, ऐसा दोस्त को वो भी इंसान और पक्षी के बीच में, saras पक्षी के बीच में पहले बार देखने को मिला है। ऐसा दोस्ती को क्यों छीना जाता है यार? एक पक्षी को उसने जन्म दिया जैसा करके उसने पाला पोसा बड़ा किया, जंगल से लेके आया उठा के और अपने घर पे आके उसको पालन पोषण किया, खाना खिलाया, उसके साथ ही रखा और saras भी दोस्ती बन चुका है। और वो जहाँ भी जाए ट्वेंटी फोर आवर्स भैया आरिफ के साथ ही रहता है, उसके साथ उड़ के जाता है कहीं। तो ऐसा दोस्ती को ख़राब करने के लिए निकला कुछ न्यूज़ रिपोर्टर ने। प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा आरिफ भाई के लिए सपोर्ट कीजिए, वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा फैलाइए, कीजिए आप लोग भी सपोर्ट के साथ। और saras को फिर से मिलाने के लिए जैसा भी करके कोशिश कीजिए दोस्तों आरिफ भाई के साथ saras को मिलाने के लिए, क्योंकि saras जाने के बाद आरिफ भाई ने इतना रोया, वो खाना तक नहीं खाया। कैसे खा पाएंगे यार, इतना दोस्त था उन लोग के बीच, जो saras और आरिफ भैया के बीच इतना दोस्ती था यार, कैसा खाना खा पाएंगे यार। वो रो रहा था, इतना कूट कूट के वो रो रहा था यार। saras जहाँ भी है वो खुश है और अच्छा से रह रहा है, कोई तकलीफ नहीं है आरिफ भाई के साथ। आरिफ भाई भी उसको अपने जान से भी ज़्यादा उसको प्यार करके रख रहा है अपने घर पे, इतना उससे पालन पोषण करके रखा, बड़ा किया और अच्छा होने के बाद वन विभाग ने आके उठा, उसे ज़बरदस्ती उठा के लेके गया। एक कैसा अन्याय यार, ये बहुत गलत हुआ है। तो दोस्तों मैं वीडियो को लंबा नहीं करना चाहता, मैं बहुत दुखी हूँ। प्लीज़ आप लोग भी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाइए आरिफ भैया और saras के ऊपर, और जैसा भी करके सरकार को यानी योगीनाथ को दबाव पे लेकर आए, ताकि वो आखिरकार खुद बोलना पड़े कि अभी saras को आरिफ के साथ ही रखेंगे। और मैं शुक्रगुजार करना चाहता हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद Akhilesh Yadav जी को, उसने अपने दिल से आरिफ भैया के ऊपर और saras के ऊपर उसने बहुत ही अच्छा बात कहा है कॉन्फ्रेंस करके और हेल्प करने के लिए कोशिश किया है। और सब मिलके प्लीज़ दोस्तों आप लोग वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा बनाए, पूरा फैलाए, वीडियो को viral कीजिए दोस्तों। आप लोग खुद बनाइए वीडियो को। मेरा वीडियो को आप लोग लाइक करो या शेयर करो या सब्सक्राइब करो, मुझे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है दोस्तों। आप लोग अगर अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना, नहीं तो कोई ज़रूरत नहीं दोस्तों। बस मैं दिल से मैं सपोर्ट करता हूँ आरिफ भैया को, और मैं saras को फिर से मैं मिलाना चाहता हूँ, साथ रखना चाहता हूँ आरिफ भैया के साथ, इसीलिए मैंने वीडियो बनाया सपोर्ट के साथ। दोस्तों आप लोग भी बनाइए। चलो मिलता है दोस्तों, मैं तो बहुत दुखी हूँ और आप लोग भी ज़रूर दुख होगा इस बात को लेके। हम सबको एक यूट्यूब फैमिली होने के नाते, यूट्यूब सोसाइटी होने के नाते हम सबको एक दूसरे के साथ सपोर्ट करना है और आगे बढ़ना है दोस्तों। और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को viral कीजिए और आप लोग भी बनाइए दोस्तों, जितना हो सके बनाइए। अगर हम सब एक हो गया तो ज़रूर आरिफ भैया और saras फिर से मिलेगा और एक साथ रहेगा ज़रूर। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बनाइए दोस्तों और फैलाइए, जितना हो सके फैलाइए। मैं यही विनती करना चाहता हूँ और मैं भगवान से मैं यही प्रार्थना करता हूँ कि आरिफ भैया और saras फिर से मिले, शांति से रहे। यही मैं भगवान से मैं दुआ करता हूँ और प्रार्थना करता हूँ। आप लोग भी कीजिए, भरपूर से कीजिए, वीडियो बनाइए, ताकि सरकार भी हार मानना पड़े। जो यूपी का सरकार अभी जो चल रहा है वो भी हार मानना पड़े और बोलना पड़े कि लास्ट में saras को आरिफ के साथ ही रखना चाहिए, और ये मैं चाहता हूँ। Thank you so much दोस्तों देखने के लिए, बहुत बहुत धन्यवाद।